तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हरिशंकर पाल और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Exam Tak के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आपको जो है यहाँ पर नौ वीडियो मिलेंगी जिसमें जो है सारे Electrician के क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पर मैं जो है रेलवे एलपी सीबीटी 2 में आए हुए जो है सभी Electrician के क्वेश्चन करा रहा हूँ। तो फ्रेंड, ये इस वीडियो का जो है दूसरा पार्ट है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है जिसमें जो है पचहत्तर क्वेश्चन थे, तो उसका लिंक जो है आई बटन पर मिल जाएगा। इसके अलावा जो है उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। फ्रेंड, आप UPPCL TG2 paper में के प्लेलिस्ट पर जाकर जो है सारे वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर पार्ट वन को देख सकते हैं। तो ये पार्ट टू है। कुल जो है यहाँ पर मैं आपके लिए जो है दस पार्ट बनाऊंगा, क्योंकि फ्रेंड यहाँ पर आपको जो एलपी सीबीटी 2 का पेपर हुआ था तो इक्कीस, बाईस और तेईस जनवरी को हुआ था। इसके अलावा फ्रेंड जो है आठ फरवरी और नौ फरवरी को भी एग्ज़ाम हुए थे कुछ। तो दो एग्ज़ाम जो है आठ और नौ फरवरी के हुए थे, तो उनका भी पेपर मुझे मिल चुका है और मैंने जो है इसका पीडीएफ भी तैयार कर लिया है। तो आप उसकी पीडीएफ अगर डाउनलोड करना चाहते हैं इन सभी पेपरों को, तो उसका लिंक जो है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप जाकर उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और जो है यहाँ पर मैंने जो है पार्ट ए को हटा दिया है, जिससे आपको सिर्फ जो है Electrician के क्वेश्चन ही मिलेंगे। तो Electrician के क्वेश्चन ही आपको जो है पढ़ने हैं, तो इसीलिए जो है मैंने पार्ट ए को हटा दिया है। तो आप जाकर उसको देख सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड, आप मुझे जो है इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, आपको उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, आज की वीडियो की शुरुआत की जाए और इसमें भी जो है आपको पचहत्तर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये जो है फ्रेंड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हुए हैं, तो हर वीडियो में आपको जो है पचहत्तर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आप सारे वीडियो को देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो यहाँ पर पूछा गया था, एक काइल सौ बी पचास हर्ट्ज की आपूर्ति से जुड़ा है, यदि सर्किट की प्रतिबाधा जो है दस ओम है तो सर्किट से बहने वाला प्रवाह कितना होगा। तो ये जो है न्यूमेरिकल आया था, इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए था। तो चलिए बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। तो दूसरा क्वेश्चन आया था, निम्न में से किस ट्रांसफार्मर में द्वितीयक वाइंडिंग को हमेशा बंद रखा जाता है? तो किस ट्रांसफार्मर में द्वितीयक वाइंडिंग को हमेशा बंद रखा जाता है? तो ये ट्रांसफार्मर होता है धारा ट्रांसफार्मर।
अगला था दीपक दक्षता की इकाई क्या होती है? तो दीपक यानी कि इसका इकाई क्या होती है? लुमेंस वाट जो होती है इसकी करेक्ट आंसर था। चौथा क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से कम वोल्टेज वाले लैंपों का उपयोग किया जाता है? तो क्यों जो है कम वोल्टेज वाले लैंपों का उपयोग किया जाता है? क्योंकि जो है स्वचालित वाहनों की प्रकाश व्यवस्था में जो है इसका प्रयोग किया जाता है, जिससे वो काफ़ी दूर तक जा सकें। तो पांचवा था, एक सेपर सेपर टेली एक्सिटेड जनरेटर की क्षेत्र वाइंडिंग किससे जुड़े होते हैं? तो ये स्रोत के साथ श्रृंखला से जुड़े होते हैं। तो अगला सवाल यहाँ था, निम्न में से कौन सा मानक वोल्टेज वितरण के लिए उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर 11 किलो वोल्ट जो है इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर सेवन आया था, जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानी पूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल तथा सभी नियंत्रक वायरिंग सही हो ताकि किसका क्रम जो है प्रणाली से मेल खाए। तो इसका करेक्ट आंसर फ़ेज़ अनुक्रम जो है इसका करेक्ट आंसर था। फ्रेंड, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा ताकि और भी जो है स्टूडेंट को यहाँ पर फ़ायदा मिल सके। तो अगला सवाल था, एक तीन इनपुट नॉर गेट कब उच्च होता है? तो ये जब जब जो है सभी आई बटे पी निम्न हो। Correct answer option number A था। टाकने की क्रिया में प्रवाह का मुख्य स्रोत क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर जो था ऑप्शन नंबर दूसरा था, धातु की सतह को साफ और ऑक्साइड जो है मुक्त रखना इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर टेन था, था शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन लघु पारेषण लाइन पर फेज संबंधित त्रुटि फेज फॉल्ट के लिए किस प्रकार के रिले प्राथमिकता दी जा, दी जाती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर एक था, प्रतिघात प्रकार की। अगला सवाल था यहाँ पर, एक इलेक्ट्रिक स्टोव संचालित करने की आवश्यक आवृत्ति होती है तो कितनी होती है? पचास हर्ट्ज जो है इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर था, एनपीएन ट्रांजिस्टर के सामान्य परिचालन के लिए जो है क्या चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर था यहाँ पर इमीटर बेस जंक्शन अग्र अभिनत फॉरवर्ड बायस होना चाहिए और बेस कलेक्टर जंक्शन पर से अभिनत जो है रिवर्स होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर तेरह था, हाफ वेव शुद्ध करने वाला दक्षता कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर था चालीस पॉइंट सिक्स परसेंट जो है इसका करेक्ट आंसर था। अगला सवाल यहाँ पर एक ग्राफ दिया गया था, तो इसकी जो है क्या त्रुटि है, इसमें क्या त्रुटि है ये पहचानना था। तो यहाँ पर सैथिल्स हिस्टोरिस की यहाँ पर त्रुटि बताई गई है।
क्लीट वायरिंग में खांचे किससे बनाए जाते हैं? तो क्लीट वायरिंग की खांचे जो होते हैं ये चीनी मिट्टी के बनाए जाते हैं। अगला था यहाँ पर 500 किलो वोल्ट एम्पियर तक की आउटपुट वाले ट्रांसफार्मर को क्या कहते हैं? तो इसे वितरण ट्रांसफार्मर कहा जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर इसे कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, नीचे दिए गई मोटरों में से किसका गति नियंत्रण सबसे कमज़ोर होता है? तो किस मोटर का गति नियंत्रण जो होता है सबसे कमज़ोर होता है? तो ये मोटर होता है श्रेणी motor. Option number four correct था। प्रेरण इंडक्शन मोटर की गति में वृद्धि वृद्धि होने पर थोड़ी कम हो जाती है, तो किसमें कमी आती है? इसमें भार में कमी आ जाती है। तो अगला था यहाँ पर एक स्वचालित विद्युत इस्त्री यानी कि ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिकल आयरन के ताप नियामक घटक का क्या नाम होता है? तो इसका जो ताप नियंत्रण करता है उसे थर्मोस्टेट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, श्रेणी धारिता वोल्टमीटर का मापन कर सकता है। तो श्रेणी धारिता वोल्टमीटर जो होता है ये एसी वोल्टेज को माप सकता है। अगला सवाल था, पृथ्वी के प्रतिरोध को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि का उपयोग नहीं किया जा सकता? तो पृथ्वी के प्रतिरोध को वृद्धि को कम करने के लिए जो है यहाँ पर छोटे आकार की अर्थ प्लेट्स का उपयोग किया जा सकता है। किसी अल्काइन सेल क्षारीय सेल को जो है यहाँ पर एक न्यूमेरिकल आया था, इसको सॉल्व करने पर 80% जो है इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर तेईस, तुल्यकाली सिंक्रोनस मोटर क्या होती है? तो तुल्या तुल्यकाली जो है सिंक्रोनस मोटर स्व स्वप्रवर्तित मोटर नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से किस मोटर को इंसुलेशन परीक्षक माना जाता है? तो गियर मोटर को जो है इंसुलेशन परीक्षक माना गया है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कठोर तारों को काटने के लिए कौन से प्लास प्लायर्स सर्वाधिक उपयुक्त होते हैं? तो ये प्लायर होते हैं विकर्णों, डायलगन या फिर कटर। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, एसी सर्किट के प्रेरक और कैपेसिटिव रिएक्शन को किसमें रेटिंग की जाती है? तो इसको जो है ओम में नापा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसी एल्युमिनियम केबल को कॉपर बस बार से जोड़ने के लिए प्रयुक्त कर्णक लग के प्रकार की पहचान कीजिए। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर था।
दिए गए विकल्पों में से घरेलू उपकरणों के लिए प्रयुक्त केबल का प्रकार कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर गोल लचीली केबल जो है इसका प्रकार नहीं है। किसी प्रत्यावर्तक अल्टरनेटर के अति उत्तेजित ओवर एक्साइटेड होने की घटना में क्या होता है? तो इसमें जो है पश्चिगामी शक्ति गुणक जो है इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नलिखित में से कौन सा मीटर डीसी सर्किट पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता? तो कौन सा मीटर जो है डीसी सर्किट पर इस्तेमाल नहीं किया जाता? तो प्रेरण इंडक्शन मीटर जो है इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर इकतीस, बिजली के काम के दौरान जो निम्न में से बिजली के झटके से बचाता है तो वह क्या होता है? ड्राई वुड होता है। दी गई आकृति में दिखाई गई रेती की प्रकार की पहचान करना है। तो ये जो रेती दिख रही है कौन सी रेती है? डबल कट वाली रेती है ये। निकेल आयरन की सेल की धनात्मक प्लेट जो होती है ये किससे बनी होती है? तो ये बनी होती है निकेल हाइड्रा ऑक्साइड से। डीसी मोटर में निम्नलिखित में से निम्नलिखित स्टार्टर का उपयोग नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर स्टार्टर डेल्टा स्टार्टर का उपयोग नहीं किया जा सकता। विद्युत वायरिंग में प्रयुक्त कंडक्टर कैसा होना चाहिए, किसका बना होना चाहिए? तो ये तांबा का बना होना चाहिए। स्क्वेरल केज मोटर की गति जो होती है ये किस पर निर्भर करती है? तो स्टेटर ध्रुव की संख्या को बदलकर इसको भी बदला जा सकता है। रोटर ध्रुवों की संख्या में परिवर्तन के अनुसार। तो यहाँ पर अगला सवाल है, यदि परिचालन के दौरान डीसी शंट का फील्ड खुला हो तो इसकी गति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ये धनात्मक ढंग से जो है उच्च गति को प्राप्त कर लेगी। निम्नलिखित में से कौन सा अत्यधिक वोल्टेज आवेश से सुरक्षा प्रदान करता है? तो ये इसका करेक्ट आंसर हॉर्न गैप इसका जो है करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से किस इलेक्ट्रोड का उपयोग जो होता है पार्क अर्थिंग भू संपर्कन के लिए किया जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है यहाँ पर खोखली जीआई रॉड इसका जो है करेक्ट आंसर है। तो अगला सवाल है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल ओवन में थर्मोस्टेट का क्या कार्य होता है? तो इसका कार्य जो होता है यहाँ पर तापमान को जो है नियंत्रित करना। गोलाकार छिद्र के परिष्करण के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो है अर्धगोलाकार हाफ राउंड रेती का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, एक इलेक्ट्रिकल वाहन में स्पीडोमीटर वाहन की चाल को दर्शाता है, जबकि मोटर की चाल को किससे दर्शाया जाता है? टैकोमीटर से।
बैटरी चार्जर होता है, बैटरी चार्जर जो है दृष्टिकारी यानी कि रेक्टिफायर पर होता है। निम्नलिखित में से कौन सी मशीन विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है? तो तुल्यांकी सिंक्रोनस मोटर जो जो होती है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। अगला सवाल यहाँ पर था, 600 वोल्ट के अधिकतम वोल्टेज पर संचालित किए जा सकने वाले उपकरण के लिए आवश्यक विद्युत रोधन प्रतिरोध परीक्षण वोल्टेज कितना होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर था 1000 वोल्ट जो है इसका करेक्ट आंसर था। एक 80% दक्षता वाली 2 किलोवाट की मोटर को 5 घंटे तक अधिकतम भार पर चलाए जाने पर कितनी ऊर्जा खपत होगी? तो इसका करेक्ट आंसर 8 किलोवाट घंटा जो है इसका करेक्ट आंसर था। निम्नलिखित में से केंद्र टैपिक टैपित ट्रांसफार्मर में पूर्ण तरंग संशोधक बनाने के लिए कितने डायोड की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर जो है 2 डायोड का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 48, स्टोरेज बैटरी की ट्रिकल चार्जिंग से मदद करती है। तो करेक्ट आंसर था बैटरी के उपयोग की अवधि को यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है। तो अगला सवाल यहाँ पर जो है न्यूमेरिकल था Electrician का, तो जिसको सॉल्व करने पर यहाँ पर दस एक्स करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 50, यदि सर्किट का प्रतिरोध और प्रतिबाधा 10 ओम ओम है दोनों, तो इसका शक्ति कारक क्या होगा? तो ये यूनिटी आएगा। तो यहाँ पर अगला सवाल था, यहाँ पर चित्र दिया गया है, इसमें वो जो है वोल्ट मीटर द्वारा प्रदर्शित मान निकालना था, तो जिसका करेक्ट आंसर 1 वोल्ट इसका करेक्ट आंसर था। तो अगला सवाल था, दिए गए विकल्पों में से चित्र में दर्शाए गए ज्वाइंट के प्रकार की पहचान करना था। तो यहाँ पर कौन सा ज्वाइंट है? रैट टेल ज्वाइंट यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर 53, धातु के उपकरण में प्रेरित निम्न वोल्टेज जिसकी वजह से धीमा विद्युतीय झटका इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगता है, तो ये किसके कारण लगता है? अर्थिंग के कारण जो है ये झटका लगता है। आईएसआई के अनुसार विद्युत वाट हीटर के ढांचे एवं संयोजन केबल के बीच इंसुलेशन का प्रतिरोध जो होता है ये कितना होता है? तो 1 मेगा ओम, ओम जो है इसका करेक्ट आंसर था। विद्युत वितरण में प्रयुक्त खंभों के लिए प्रयुक्त विषमवाहक वृत्त किससे बने होते हैं? तो ये सिरेमिक जो है से बने होते हैं।
क्वेश्चन नंबर छप्पन, सोल्डरिंग के लिए अनुशंसित व्यवस्था होती है तो ये लैम्प जॉइंट होती है। इमीटर के लिए मार्ग प्रदान करता है तो कौन करता है? अधिकतम धारा जो है इसका करेक्ट आंसर था। सीरीज जनरेटर आमतौर पर उपयोग नहीं किया जाते हैं क्योंकि उनमें टर्मिनल वोल्टेज होता है, ये विद्युत भार में परिवर्तन के साथ नहीं बदलता है। सिंगल सिग्नल की परिमाण जो है बढ़ाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो सिग्नल का परिणाम बढ़ाने के लिए जो है एम्पलीफायर का प्रयोग किया जाता है। तो नीचे दिए गए आकृति में किसका ये चित्र है? तो ये डीसी मोटर का चित्र है। तो क्वेश्चन नंबर इकसठ था, तीन फेज प्रणाली संतुलित स्टार कनेक्टेड प्रणाली में शक्ति का मापन करने के लिए कितने वाट मीटरों की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर दो मीटरों की जो है आवश्यकता होती है। निम्नलिखित में से सोल्डरिंग अनुप्रयोगों में से प्रवाह के लिए किस धातु को आमतौर पर उपयोग नहीं किया जा सकता? तो यहाँ पर लीड जो है इसका करेक्ट आंसर था। शॉर्ट कंपाउंड जनरेटर का प्रकार का डीसी जनरेटर है, तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर जो है शंट इसका करेक्ट आंसर था। पावर ट्रांसमिशन में लाइन में जो है किसका कार्य किसको सपोर्ट करने के लिए होता है? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर पैंसठ यहाँ पर जो है न्यूमेरिकल था, यूपीएस पूर्ति करने का समय यहाँ पर निकालना था, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या था? बारह घंटे इसका जो है करेक्ट आंसर था। लिसेजस पैटर्न कैसे बनाया जा सकता है? तो ये दो साइन तरंगे खींचकर जो एक दूसरे के समकोण पर होती हैं। एक डीसी मोटर के आर्मेचर में 12 स्लॉट प्रति कंडक्टर के साथ उनतालीस स्लॉट हैं, कंडक्टरों की कुल संख्या कितनी होगी? तो जिसका करेक्ट आंसर चार सौ अड़सठ जो है इसका करेक्ट आंसर था। इलेक्ट्रोमोटिव बल की एसआई यूनिट निकालना था, तो जिसका करेक्ट आंसर क्या था? इलेक्ट्रोमोटिव बल का यूनिट जो होता है वोल्ट होता है। निम्नलिखित में से किसी डीसी मोटर का बैंक ईएमएफ अचानक शून्य हो जाता है तो इसके क्या परिणाम होगा? तो मोटर का आर्मेचर जो है जल जाएगा। यूनिवर्सल मोटर की गति जो है किसके द्वारा नियंत्रित होती है? तो ये फेज सिंगल कंट्रोल द्वारा जो है नियंत्रित होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक इंसुलेटर नहीं है? तो इसमें से कौन सा इंसुलेटर नहीं है? सोना इसका करेक्ट आंसर था।
पाइप अर्थिंग प्रतिरोध को किसके द्वारा जो है विनियमित किया जा सकता है? तो जिसका करेक्ट आंसर था नमक और पानी को डालकर। निम्नलिखित चित्र में दिए गए प्रसिद्ध प्रदर्शित जो है चिन्ह किसकी पहचान करना था? तो ये किसका चिन्ह है? ध्रुवित संधारित का ये जो है चिन्ह है। तो क्वेश्चन नंबर चौहत्तर था, आइसोलेशन ट्रांसफार्मर का घुमाव जो होता है इसका अनुपात क्या होगा? तो इसका अनुपात जो है एक अनुपात एक था। तो अगला सवाल था यहाँ पर न्यूमेरिकल था, तो इसका करेक्ट आंसर जो है यहाँ पर, तो इसका जो करेक्ट आंसर था यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसका करेक्ट आंसर था। तो फ्रेंड ये था आज का वीडियो, इसमें जो है मैंने आपको पचहत्तर क्वेश्चन बताए हैं। तो अगले वीडियो में भी मैं आपको पचहत्तर क्वेश्चन लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे जो है यहाँ पर Electrician के क्वेश्चन मैंने एक ही पीडीएफ में कन्वर्ट कर दिया है और मैंने यहाँ पर जो है पार्ट ए को हटा दिया है, जिससे कि आपको जो है सिर्फ Electrician के क्वेश्चन इस पीडीएफ में मिलेंगे। टोटल यहाँ पर जो है आपको 750 क्वेश्चन मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर 10 शिफ्टों का जो है Electrician का पेपर इंक्लूड किया गया है। तो हर शिफ्ट में जो है आपको 75 क्वेश्चन दिए गए थे रेलवे सीबीटी टू में। तो ये आपके एग्ज़ाम के लिए UPPCL, DMRC, LMRC और अन्य भी जितने भी एग्ज़ाम में Electrician के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी परीक्षाओं में ये आपकी काफ़ी मदद करेंगे। तो आप इसकी पीडीएफ को ज़रूर डाउनलोड करिए, उसका लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अदरवाइज़ आप इसकी पीडीएफ नहीं डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जो है हमारे सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो आपको इसका वीडियो जो है U UPPCL TG2 के पेपर के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ पर जो है आपको सारे वीडियो को यहाँ पर देख लेना है। तो आज के लिए फ्रेंड बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि फ्रेंड हमारे चैनल पर जो है UPPCL से संबंधित सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। सभी टॉपिक की आपको यहाँ पर कवर करा दिया जाएगा, तो आपसे जो है एग्ज़ाम में काफ़ी बढ़िया स्कोर कर सकते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और जिन्होंने जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उनका जो है बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.